हेलो दोस्तों, welcome back with a new video. यार आज की वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि आपने AdSense का अकाउंट कैसे बनाना है ताकि आपको अप्रूवल मिल सके, कैसे अपनी वेबसाइट सबमिट करवानी है, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट तरीका बताऊंगा और आपको AdSense का अकाउंट एक्टिव करके दूंगा, AdMob का अकाउंट भी बताऊंगा कैसे बनाना है। तो यार आज की वीडियो करते हैं शुरू और आपको मैं बताता हूँ कंप्लीट प्रोसेस। AdSense, अगर आप ब्लॉगिंग में इंटरेस्ट रखते हो, आपको AdSense का अप्रूवल लेना है, पैसे कमाने हैं, तो चैनल को कर लो सब्सक्राइब और वीडियो को कर लो लाइक। इस चैनल पे आपके लिए मैं काफ़ी ऐसी वीडियोस लाता रहता हूँ, आप जाके देख सकते हो, सारी मेरी वीडियोस देख सकते हो, आपको पता चल जाएगा कि मैं, मेरा कंटेंट क्या है, मेरी नीश क्या है, आपको बिल्कुल हंड्रेड परसेंट पता चल जाएगा। तो शुरू करते हैं। आपने आना है गूगल में, गूगल में आके आपने जाना है इधर, क्या कहते हैं, AdSense, आपने इधर लिखना है AdSense। अब इसको आप क्लिक करोगे तो यार आपकी ऐसा कुछ शो होगा। अगर आप इसे क्लिक करते हो साइन इन को, तो आपके सामने काफ़ी लोगों के सामने कुछ पेज नहीं आता। अगर आप वो साइन इन को क्लिक करते हैं तो वो साइन इन को क्लिक होता ही नहीं। अगर आपके सामने ऐसा सॉरी, ये मैंने क्या लिख दिया, Google AdSense को करना था। अच्छा, मैंने Google AdSense को कर लिया click, earn money online from website monetization, तो इसे मैं कर लूंगा क्लिक। अब साइन इन को क्लिक करूंगा तो आगे कुछ आएगा, लेकिन काफी लोग साइन इन को क्लिक करते हैं तो उनके सामने कुछ भी नहीं आता, उनके सामने बिल्कुल भी कुछ नहीं आता। उन्होंने क्या करना है, उन्होंने ये करना है कि इस ब्राउज़र को छोड़ के उन्होंने ये इंटरनेट एक्सप्लोरर पे चल जाना है या और कोई ब्राउज़र पे चल जाना है ताकि उनके सामने ये चीज़ आ सके। तो यार अगर ये आपके सामने ऐसा कुछ नहीं आएगा, आपके सामने हो सकता है किसी के सामने आए, किसी के सामने ना आए। जिसके सामने ऐसा नहीं आएगा उसने अपनी आईडी लॉगिन कर लेनी है जिस पे AdSense account बनाना है। और यार आपने AdSense account business नहीं बनाना, समझने वाली बात है इधर, आपको बाद में प्रॉब्लम ना आए। बिजनेस नहीं, इंडिविजुअल अकाउंट बनाना है। बिजनेस अकाउंट से बाद में आपको प्रॉब्लम आती है। इधर आपने अपना नेम लगाना है। अगर आपके नेम पे पहले ही कोई AdSense account है, इधर कोई घर वाले का नेम लगा देना है। ये मैं अपना नेम लगा देता हूं इधर। उसके बाद नेक्स्ट में एड्रेस लाइन में आपने क्या लगाना है, आपने अपना एड्रेस लगाना है। एड्रेस आपने कैसे लगाना है ये भी मैं आपको बताऊंगा। अगर आपके नाम पे पहले कोई AdSense account है तो अब फर्ज करें।
यार आपको एड्रेस लगाने का सबसे बेस्ट तरीका बता देता हूँ। सबसे पहले आपने लिखना है house, H O house number. सबसे पहले आपने लिखना है हाउस नंबर। अगर आपको नहीं पता आपके हाउस का नंबर क्या है तो आपने चल जाना है अपने किचन में। हमारा तो बिल किचन में पड़ा होता है, हम जाते हैं किचन में। अगर आपका बिल जहां आपका इलेक्ट्रिसिटी या किसी भी चीज़ का बिल पड़ा हुआ है वहां से आपने देख लेना है एड्रेस। तो इधर हाउस नंबर लगाना है, तो अब हाउस नंबर ए एक सौ बारह, अब ये हाउस नंबर हमने लगा दिया अपना। उसके बाद आपने इधर लगाना है स्ट्रीट नंबर, स्ट्रीट नंबर टू। अब स्ट्रीट नंबर भी हमने लगा दिया है और स्ट्रीट नंबर के बाद आपने कोई नियर एड्रेस लगाना होता है। नियर एड्रेस का मतलब है कि आपने आपके पास कुछ है, अगर आपके पास है, अब सर फर्ज करें हमारे घर के पास है सुगरा, अच्छा अब आपने लिख देना है इधर नियर सुगरा हॉस्पिटल फैसलाबाद। ये मेरा एड्रेस मैंने लगा दिया है। तो यार ये एड्रेस है मेरा। और सेकंड लाइन में आपने क्या लिखना है, इधर समझने वाली बात है, फिर आपका पिन नहीं आएगा आपके, अगर आप ये बात नहीं समझोगे आपका पिन नहीं आएगा, बाद में आप कहोगे हमें प्रॉब्लम हो रही है, ये हो रहा है, वो हो रहा है। इधर आपने लिखना है अपना फोन नंबर। अब मैं लिखूंगा zero three one two three four five six seven eight. इधर आपने लिख देना है फोन नंबर, इधर आपने लिखना है फोन नंबर। अब आप फर्ज करो कि अगर आपके घर कुरियर वाला आया है, कोई भी आया गूगल एडसेंस की तरफ से, तो उसको अगर आपका एड्रेस नहीं मिल रहा तो वो आपके फोन नंबर पे मैसेज करके पूछेगा, और लाजमी पूछेगा अगर आपका फोन नंबर लिखा होगा। वो एड्रेस नहीं देखते, वो सीधा उनके पास चिप्पें आई होती है, चिपका के आगे कर देते हैं। वो ये नहीं करते कि अगर आपने एड्रेस नहीं लिखा तो आपका काम ख़राब कर देंगे, ये एड्रेस मतलब फ़ोन नंबर लिखा है तो आपका नहीं भेजेंगे पार्सल, ऐसा कुछ भी नहीं होता। इधर आपने अपनी सिटी का नाम लिख देना है। उसके बाद पोस्ट कोड की तरफ आते हैं तो आपने लिख लेना है, आप अगर रहते हो फैसलाबाद में, फैसलाबाद पोस्टल कोड। अब आपने फैसलाबाद का पोस्टल कोड ये है, तो यार आपने अपने कंट्री का, अपनी जगह का पोस्टल कोड लिखना है। अब फैसलाबाद में ये है, झंग बाजार का और है, इधर का और है, उधर का और है। अब मेरा यही है, मैं यही लिखता होता हूँ, तो मैं इधर लिख दूंगा थ्री एट जीरो जीरो जीरो। अब ये पोस्टल कोड हो गया। इधर आपने अपना लिखना है फोन नंबर, फोन नंबर लिख के कर देना है सबमिट।
इधर आपने लिखना है फ़ोन नंबर, ये फ़ोन नंबर लिख के कर देना है सबमिट। अब इधर जो फ़ोन नंबर आपने लिखना है वो वैलिड होना चाहिए, उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा आपको फ़ोन नंबर का, तो यार आपका फिर भी वैलिड होना चाहिए। उसके बाद ऐड साइड पे आना है, आपने अपनी वेबसाइट लगा देनी है और वेबसाइट में जो कोड लगाना है आपने वो ज़रा तरीके से लगाना है। जो एंड वाला टैग होता है ना, ये वाला, ये टैग जो होता है ना, इसको आपने उधर ऐड कोड पेस्ट करके एक दफ़ा एंटर का बटन दबा लेना है। एंटर का बटन दबाओगे तो वो ऊपर वाले स्क्रिप्ट और नीचे वाले स्क्रिप्ट के टैग एक ही जैसे आ जाएंगे। अब मैं बताता हूँ आपने AdMob का अकाउंट कैसे बनाना है और क्या AdMob है। अब AdMob है, अगर आप मोबाइल पे कोई apps बनाते हैं तो AdMob वो होता है apps, apps पे जो एड्स चलती हैं उसे कहते हैं AdMob। अब आपने चल जाना है इधर, इधर जाके आपने साइन इन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपका ये पहली एड्रेस वगैरह लगा होगा तो आपने create AdMob account कर देना है। अगर आपने AdSense में अकाउंट बनाया हुआ है तो आपका पहले ही लिखा आ जाएगा create AdMob account. तो यार AdMob का भी आपका अकाउंट बन गया है। उसके कुछ देर बाद आप रिफ्रेश करेंगे तो आपका AdSense में आपका, आपको मैं बताता हूँ, एक मिनट, गेट स्टार्टेड। कुछ देर बाद आप रिफ्रेश करेंगे तो आपका AdSense में अर्निंग, मतलब कि आपने ऐप अगर लगाया हुआ है तो आपकी AdSense में अर्निंग शो होने लग जाएगी। अगर ऐप, इसके बाद आपने AdMob पे apps को ही लगाने हैं तो add your first apps here, Android का ऐप है, yes yes the app is listed on Play Store, app store पे है ये लिस्ट। उसके बाद ऐप आपका किस कैटेगरी का है, उसके बाद ये कोड देंगे, वो आपने कोड पे लगाना है, वो कोड पे लगेगा तो यार आपका ऐड, ये AdMob का अकाउंट होगा। तो यार उसके बाद आपने ये सारा कुछ करना है। सारा कुछ करने के बाद अगर आपको कुछ नहीं समझ आती तो यार अपने भाई से कांटेक्ट कर लेना है, आपका भाई आपकी हर प्रॉब्लम सॉल्व करता है। तो यार टेंशन की कोई बात नहीं है। आज की video यहीं ख़त्म करते हैं, अल्लाह हाफिज़।